CM Y S Jaganmohanreddy ने Andhra Pradesh में centuryply की largest integrated wood panel manufacturing unit का उद्घाटन किया। कंपनी ने यहां laminate, MDF और PVC Unit के लिए करीब एक हजार करोड़ रुपए का निवेश किया है, जिससे इस क्षेत्र में दो हज़ार से अधिक नौकरियां उपलब्ध होंगी। आपको बता दें कि कंपनी के इतिहास में यह सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है। फेज वन इन्वेस्टमेंट में प्रतिदिन नौ सौ पचास cubic metre C B M M D F line और laminate के लिए दो हॉट प्रेस के साथ साथ पंद्रह हजार टन प्रतिवर्ष से अधिक पीवीसी बोर्ड शामिल है। centuryply के इतिहास में शायद यह सबसे अधिक रेवेन्यू होगा और आने वाले समय में चौदह सौ करोड़ रुपए से अधिक का रेवेन्यू जनरेट करेगी। वहीं पर वर्ष दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस में सेंचुरी प्लाईबोर्ड्स ने लगभग छत्तीस सौ करोड़ रुपए का रेवेन्यू कमाया था। खबर है कि MDF और पीवीसी का प्रोडक्शन ट्रायल अगले साल जनवरी और फरवरी के बीच होगा। वहीं कमर्शियल प्रोडक्शन दो हज़ार चौबीस की पहली तिमाही में शुरू होगा। फेज वन में प्रतिवर्ष आठ पॉइंट पचपन लाख laminate शीट, तीन लाख तेरह हजार पाँच सौ सीबीएम प्रतिवर्ष MDF और पंद्रह हजार टन पीवीसी बोर्ड बनाने की क्षमता होगी। दूसरे फेज में कंपनी की योजना MDF क्षमता को दोगुना कर दो हज़ार सीबीएम प्रतिदिन करने और laminate के लिए आठ हॉट प्रेस तक बढ़ाने की है। उन्होंने कहा कि इंटीग्रेटेड फैसिलिटी घरेलू बाजारों के साथ साथ एक्सपोर्ट को भी पूरा करेगी, जिसमें उत्पादित लेमिनेटेड का पचास परसेंट एक्सपोर्ट के लिए रखा जाएगा, विशेष रूप से यूरोप जैसी बिग मार्केट के लिए, जबकि MDF के लिए डोमेस्टिक मार्केट को तीस परसेंट के साथ प्राथमिकता दी जाएगी। आरंभ में उत्पादन का निर्यात किया जाएगा और बाद में दस से पंद्रह प्रतिशत तक कम किया जाएगा। आइए अब कंपनी के बारे में जान लेते हैं। कंपनी का गठन Shri Sajjan Bhajanka और श्री संजय अग्रवाल द्वारा किया गया था। बहुत ही कम समय में कंपनी ने खुद को इस सेक्टर में मार्केट लीडर के रूप में स्थापित कर लिया है। सीपीआईएल की विनिर्माण इकाइयां कोलकाता, चेन्नई, गुवाहाटी, करनाल, कांडला, होशियारपुर, म्यांमार, गैबॉन और लाओस में हैं। सीपीआईएल आज plywood लैमिनेट्स, वेनियर्स, दरवाजे, MDF, prelam, fibre cement board, PVC, exterior grade laminates की पूरी श्रृंखला बनाती है। कंपनी वर्ष दो हज़ार तीन, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार छह, दो हज़ार सात और दो हज़ार आठ के लिए पांच बार उच्चतम टर्नओवर वाली सबसे तेजी से बढ़ती कंपनी के रूप में भी घोषित है।